Hello and welcome back, hope you are doing well. और आज की इस वीडियो में जो है हम बात करेंगे well-defined learning problems के बारे में। तो हमारी प्रीवियस वीडियोस के अंदर जो है हमने लर्निंग के बारे में पढ़ा, machine learning के बारे में डिस्कस किया और machine learning की टेक्निक्स के बारे में डिस्कस किया। तो इन सभी बेसिक कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने के बाद अब हम कुछ problems की बात करेंगे और उन प्रॉब्लम को कैसे हम सेग्रीगेट कर सकते हैं, कैसे हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और किस तरीके से उन प्रॉब्लम को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये हमारा जो पूरा कॉन्सेप्ट आता है वो हमारा आता है इस टॉपिक के अंदर जिसका नाम है हमारा well-defined learning problems. अब सबसे पहले समझते हैं कि प्रॉब्लम होती क्या है। प्रॉब्लम जो है बेसिकली वो होती है जो कि वेल फॉर्मुलेटेड हो। वेल फॉर्मुलेटेड होने का मीनिंग है जिसके कुछ क्लियर ऑब्जेक्टिव्स हो कि उस प्रॉब्लम में है क्या, क्या वो प्रॉब्लम है और किस तरीके से हम उसके अंदर काम कर सकते हैं। तो ये जो है हमारा मीनिंग होता है well formulated and has clear objectives का। अब उस प्रॉब्लम के अंदर इनपुट डेटा और आउटपुट डेटा, ये दोनों चीज़ जो है हमें पता होनी चाहिए। अब मान लीजिए हमारे सराउंडिंग्स में, हमारे रियल वर्ल्ड में हमारे पास कोई भी छोटी सी प्रॉब्लम है। वो छोटी सी प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है जो कि आप जनरली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब उन प्रॉब्लम को अगर हमें सॉल्व करना है तो सबसे पहले हमें उसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स पता होने चाहिए कि हम किस तरीके से उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और वेल फॉर्मुलेटेड वो प्रॉब्लम होनी चाहिए कि ऐसा ना हो कि हम वैग जा रहे हैं। वैग जाने का मीनिंग है हम प्रॉब्लम जो है हमारी उससे हटके या उससे बाहर जो है हम उसके कॉन्सेप्ट को डिस्कस कर रहे हैं। तो वेल फॉर्मुलेटेड हमारी प्रॉब्लम होगी, उसके कुछ अगर क्लियर ऑब्जेक्टिव्स होंगे कि क्या हमें अचीव करना है, कैसे हम अचीव कर सकते हैं, और अगर हमें पता होगा उसके लिए क्या इनपुट होना चाहिए, क्या आउटपुट होना चाहिए, क्या इन दोनों की रेंज होनी चाहिए, तो उसे हम बोलते हैं प्रॉब्लम। अब well-defined प्रॉब्लम की क्यों ज़रूरत हमें पड़ती है? अब well-defined प्रॉब्लम जो है हमारी, ये हमारी नेसेसरी हो जाती है इफ़ेक्टिव एल्गोरिदम डेवलपमेंट के लिए और एल्गोरिदम इवेल्युएशन के लिए। यानी कि जब हम किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, किसी प्रॉब्लम के कॉन्सेप्ट के अंदर हम रिसर्च करेंगे, उसके ऊपर हमारी एल्गोरिदम्स इंप्लीमेंट करेंगे, data science इंप्लीमेंट करेंगे, machine learning इंप्लीमेंट करेंगे, जब हम कुछ एल्गोरिदम को या मैं बोलूँगा मॉडल को, जब हम उन चीज़ों को डेवलप कर रहे होंगे या जब हम उन चीज़ों को इवेल्युएट कर रहे होंगे तो हम किन पैरामीटर्स पे उन प्रॉब्लम को इवेल्युएट कर सकेंगे, तो वो जो हमारे पैरामीटर्स है, वो जो हमारे इवेल्युएशन मैट्रिक्स है, वो सभी जो है हमारे well-defined learning problem से आते हैं। अब कौन सी प्रॉब्लम well-defined है, कौन सी प्रॉब्लम well-defined नहीं है, उसके लिए जो है हमारे पास कुछ well-defined learning problem की characteristics है।
अगर तो प्रॉब्लम इन characteristics को फॉलो करती है तो हमारी प्रॉब्लम कहलाएगी Well-Defined प्रॉब्लम, और अगर वो इन पैरामीटर्स को, इन characterstics को फॉलो नहीं करती है तो वो हमारी कहलाएगी अनडिफाइंड, या फिर हम बोल सकते हैं जो हमारी प्रॉब्लम Well-Defined नहीं होगी। पहली characterstics आती है इसके अंदर हमारी क्लियर ऑब्जेक्टिव्स। क्लियर ऑब्जेक्टिव्स का मीनिंग क्या है? जो भी हमारी प्रॉब्लम है अगर उसके पास क्लियर ऑब्जेक्टिव्स हैं कि हमें किस तरीके से काम करना है और क्लियर गोल्स हैं कि क्या हमें अचीव करना है, और वो प्रॉब्लम हमारी कहलाएगी Well-Defined, और वो प्रॉब्लम हमारी मेजरेबल होनी चाहिए। मेजरेबल होने का मीनिंग क्या है? उस प्रॉब्लम का जो भी हमें रिजल्ट मिला उसको हम मेजर कर सकें। सेकेंड characterstics इसके अंदर आती है हमारी इनपुट डेटा की। अब कोई भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए या उस प्रॉब्लम पे काम करने के लिए सबसे पहले हमें कुछ इनपुट चाहिए, और machine learning की फॉर्म में इनपुट जहां से भी आएगा वो आएगा डेटा की फॉर्म में। अब डेटा आपका कुछ भी हो सकता है, चाहे वो टेक्स्ट हो, नंबर्स हो, डेट ऑफ बर्थ हो, पैटर्न हो, स्ट्रिंग हो, इमेजेस हो, डेटा आपका कुछ भी हो सकता है। अब Well-Defined प्रॉब्लम के अंदर इनपुट डेटा का क्या काम? अब कोई भी प्रॉब्लम पे जब हम काम करेंगे तो इनपुट डेटा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। किस तरीके से ज़रूरी बन जाता है? अगर हमारा इनपुट डेटा वेल स्ट्रक्चर्ड है और इजीली एक्सेसिबल है। वेल स्ट्रक्चर्ड का मीनिंग क्या है कि जिस स्ट्रक्चर में मशीन एल्गोरिदम उस डेटा को अंडरस्टैंड कर सके उसे हम बोलेंगे वेल स्ट्रक्चर्ड डेटा। और इजीली एक्सेसिबल का मीनिंग है कि जो हमारी मशीन है, रोबोट है, एल्गोरिदम है, मॉडल है, वो हमारे उस डेटा को इजीली एक्सेस कर सके। तो ये जो हमारा डेटा है अगर हमारे पास वेल स्ट्रक्चर्ड है, इजीली एक्सेसिबल है, तो क्या वो डेटा हमारे लिए एज अ इनपुट मशीन को ट्रेन करने के लिए या डेटा फीड करने के लिए क्या वो इनफ है? बिल्कुल भी नहीं। अब इसका रीज़न है कि मान लीजिए मैं एक प्रॉब्लम पे काम कर रहा हूँ जिसका नाम है इमेज क्लासिफिकेशन। मुझे इस प्रोसेस के अंदर, इस टास्क के अंदर, इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है इमेज को क्लासिफाई करना है। जब इस प्रॉब्लम को लेके हमारे मॉडल को, हमारे एल्गोरिदम को इम्प्लीमेंट करूंगा तो वहाँ पे जो है हमारा डेटा भी तो उस प्रॉब्लम से रेलेवेंट होना चाहिए। तो वो कंडीशंस जहाँ पे हमारा इनपुट डेटा प्रॉब्लम से रेलेवेंट नहीं है तो वो हमारी प्रॉब्लम जो है अनडिफाइंड या फिर मैं बोल सकता हूँ Well-Defined प्रॉब्लम नहीं कहलाएगी। अब इनपुट डेटा से ही रिलेशन में एक चीज़ आती है जो कि आप इजीली गेस कर सकते हैं, दैट इज आउटपुट डेटा। अब आउटपुट डेटा होने का मीनिंग क्या है? जो भी हमारी प्रॉब्लम है उसका मेरे पास आउटपुट डेटा होना चाहिए, या क्या आउटपुट आ सकता है उसकी प्रेडिक्शन मेरे पास होना चाहिए। अब इसका रीज़न क्या है कि हमारे पास आउटपुट क्या फॉर्म में आए, किस प्रेडिक्शन में आए, किस रेंज में आए, इसकी ज़रूरत क्या है। तो हमने फर्स्ट पॉइंट के अंदर पढ़ा, फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक के अंदर पढ़ा कि हमारी प्रॉब्लम के क्लियर गोल्स होने चाहिए। अब गोल्स तो हैं हमारे पास, बट उन गोल्स को कैसे आप मेजर करोगे, कैसे आप बताओगे कि गोल अचीव हुआ या नहीं, तो वो चीज़ आप बताओगे आउटपुट डेटा की फॉर्म में। और ये चीज़ यहाँ पे आप देखेंगे मेंशन भी है related to the objectives of the problem. और फोर्थ इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स आती है हमारी well-defined learning problem की, उसे हम बोलते हैं इवैल्यूएशन मैट्रिक्स। अब इस इवैल्यूएशन मैट्रिक्स का जो कॉन्सेप्ट है, जो फंडा है, वो कंप्लीट इसके नेम में छिपा हुआ है। इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन मतलब चेक करना, इवैल्यूएट करना, टेस्ट करना। अब टेस्ट किसको करेगा? टेस्ट करेगा मैट्रिक्स को। मैट्रिक्स का मीनिंग है डेटा को। तो यानी कि जो भी हमारा गोल था प्रॉब्लम का, उसको जो है अगर हमने अचीव किया तो कितनी एक्यूरेसी से हमने अचीव किया, या जो हमने एल्गोरिदम हमारी machine learning की उसमें यूज़ की उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, उस एल्गोरिदम की एक्यूरेसी क्या रही, उसकी परफॉर्मेंस क्या रही, उन चीज़ों को मेज़र करने के लिए हम इस फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक का यूज़ करते हैं जिसका नाम है इवैल्यूएशन मैट्रिक्स। अब इतना जो कॉन्सेप्ट हमने समझा है, तो साथ के साथ इसी वीडियो में जो है मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताऊंगा जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि well-defined learning problem के एग्जाम्पल है क्या और आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कोई प्रॉब्लम well-defined कैटेगरी में है या नहीं। इमेज क्लासिफिकेशन, नाम से ही सजेस्ट हो रहा है हमें कुछ इमेजेस को क्लासीफाई करना है। Second one is sentiment analysis. इसके अंदर जो है हम सेंटिमेंट को एनालाइज करते हैं। सेंटिमेंट को एनालाइज करने के लिए इसके अंदर आपने सुना होगा ट्विटर सेंटिमेंट एनालिसिस या फिर social media sentiment analysis. Twitter पे जो आपने देखा होगा बहुत सारे लोग, बहुत सारे पीपल, बहुत सारे पेजेस जो है कंटिन्यूसली कमेंट करते हैं, कंटिन्यूसली ट्वीट करते हैं। तो हम उन ट्वीट से, उन टेक्स्ट की हेल्प से जो है उस पर्सन का, उस इंडिविजुअल का, उसके सेंटिमेंट्स को जान सकते हैं कि उसका बिहेवियर कैसा है, उसकी थिंकिंग कैसा है। उन सभी को जो है आप उसके सिर्फ एक ट्वीट से, उसके टेक्स्ट से एनालाइज कर सकते हैं। रिकमेंडेशन सिस्टम, आपने बहुत सारे इससे रिलेटेड वीडियोस भी देखे होंगे सोशल मीडिया पे, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, गूगल, फेसबुक, हर जगह जो है आपका रिकमेंडेशन सिस्टम वर्क करता है। अब इन तीनों चीज़ों के अंदर कॉमन क्या है कि हमें पता है हमारे प्रॉब्लम के गोल्स क्या है, हमारे प्रॉब्लम के ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो जब हमारे पास ऐसी प्रॉब्लम जिनके ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हों, जिनके गोल्स क्लियर हो, अब इसके अंदर हमें पता है कि इनपुट डेटा क्या होना चाहिए। इमेज क्लासिफिकेशन के अंदर कुछ इमेजेस होनी चाहिए, सेंटिमेंट एनालिसिस के अंदर कुछ टेक्स्ट होना चाहिए, रिकमेंडेशन सिस्टम के अंदर जो है हमारा कुछ प्रीवियस इंडिविजुअल का या फिर यूज़र का डेटा होना चाहिए। तो अब आप देखिए, जब तीनों प्रॉब्लम में हमारे इनपुट क्लियर है, ऑब्जेक्टिव क्लियर है, आउटपुट क्लियर है कि हमें क्या अचीव करना है, तो हम ऑब्वियस सी बात है जैसे जैसे हम इस कोर्स के अंदर हमारी एल्गोरिदम सीखेंगे तो हम उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कोई प्रॉब्लम WellDefined है या नहीं है। तो वो प्रॉब्लम जिनके ऑब्जेक्टिव्स क्लियर होते हैं, इनपुट डेटा होता है, आउटपुट डेटा होता है, इवेल्युएशन मैट्रिक्स होती है। अब इवेल्युएशन मैट्रिक्स को आप परफॉर्मेंस या फिर एक्यूरेसी मेजरमेंट या फिर हम टेक्निकल टर्म्स में एफ वन स्कोर के नाम से भी जानते हैं। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि किसी भी एल्गोरिदम को इम्प्लीमेंट करने के बाद उनकी परफॉर्मेंस को, उनकी एक्यूरेसी को चेक करने के लिए जो है यूज़ की जाती है। या आप किस तरीके से किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करोगे, किस तरीके से उसके ऊपर वर्क करोगे, उन सभी के लिए जो है ये हमारी वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है अब हम लर्निंग सिस्टम को आप किस तरीके से डिज़ाइन करोगे उसके बारे में बात करेंगे। Thank you.